नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल पीएफपी में। आज हम बात करने वाले हैं IGL और MGL के बारे में, जो कि आज हमें रॉकेट होते हुए नजर आए थे। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ IGL और MGL ही भागे थे, Gas Sector के कई स्टॉक्स में भारी तेजी देखने को मिली थी। ऐसा क्यों हुआ है उसे समझने की कोशिश करेंगे। क्या मार्केट में कोई बड़ी न्यूज़ दिखाई दे रही है और ऐसा है तो उस न्यूज़ को भी समझने की पूरी कोशिश करने वाले हैं। और सबसे important question, as a investor हमारी आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए? क्या प्रॉफिट बुकिंग का समय आ चुका है या फिर नई बाइंग करनी चाहिए या फिर सिर्फ Hold करना चाहिए, उसके बारे में पूरी चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। न्यूज आपके सामने है, gas distribution stocks rally after PNGRB simplifies gas pipeline tariff. तो इस न्यूज को समझने की कोशिश करेंगे, गैस पाइपलाइन टैरिफ में क्या चेंजेस देखने को मिले हैं। लेकिन उससे पहले समझ लेते हैं pngrb क्या है। pngrb का फुल फॉर्म है petroleum and natural gas regulatory board. तो बेसिकली ये एक ऑयल रेगुलेटर है जिसने आज नोटिफाई किया है regulations for unified gas transmission tariff structure. The tariffs will be applicable based on two zone structure related to distance from source of gas. और इस न्यूज के चलते भारी तेजी Gas Stocks में हमें देखने को मिली। गुजरात गैस 19% तक ऊपर गया था, IGL 10% के अपर सर्किट में लॉक होता हुआ नजर आया था, MGL में भी 10% से ज्यादा की तेजी देखने को मिली, अडानी गैस 9% तक ऊपर गया था, जीएसपीएल में भी 18% के आसपास की तेजी देखने को मिली, गेल भी हमें 4% ऊपर जाता हुआ नजर आया था। तो काफी अच्छा माहौल हमें आज बनता हुआ नजर आया था। लेकिन न्यूज को समझने की कोशिश करते हैं तो oil regulator PNGRB has simplified the country's gas pipeline tariff structure to make fuel more affordable for distant users and to attract investment for building gas infrastructure. तो बेसिकली ये जो भी चेंजेस हमें देखने को मिलने वाले हैं, गवर्नमेंट का मोटिव ये है कि गैस कंजम्पशन को बढ़ाया जाए और लोगों के लिए अफोर्डेबल किया जाए और साथ ही साथ बिल्डिंग गैस इंफ्रास्ट्रक्चर को, गैस इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया जाए। इसी के कारण ये सारे चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं। अब चेंजेस क्या हैं उसे भी समझ लेते हैं। The PNGRB has notified regulation for a unified tariff structure for over a dozen pipelines that form the national gas grid, which will lead to 20 to 30% rise in transportation charges paid by users near the source, but a reduction for consumers in the hinterland, a PTI report said. तो यहाँ पर जो चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं, अब यहाँ पर दो जोन में बांटा जाने वाला है। एक तो सबसे पहले तो जो सोर्स है यहाँ पर गैस का, उससे 300 किलोमीटर की जितनी भी रेंज है वहां पर एक टैरिफ लगेगा और उसके बाद जितना भी रेंज हमें दिखाई देगा वहां पर दूसरा टैरिफ यहाँ पर लगने वाला है। तो जो 300 किलोमीटर की रेंज हमें दिखाई देगी, जो कि गैस सोर्स के नजदीक हमें दिखाई देती है, वहां पर 20 to 30% rise transportation charges हमें राइज दिखाई देगा, बढ़ोतरी दिखाई देगी। लेकिन जितने भी दूर के हमें यहाँ पर कंजप्शन दिखाई देगा उसमें रिडक्शन दिखाई देगा प्राइसेस में, जिसके कारण हमें अफोर्डेबल गैस प्राइस देखने को मिलेंगे और इसी के चलते स्टॉक प्राइसेस भी हमें काफी ऊपर जाते हुए नजर आए हैं।
न्यूज़ को डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के एनालिस्ट का मानना है कि unified tariffs will encourage gas transmission companies to set up new pipelines and will result in long term volume growth. Companies like GAIL and GSPL will benefit in terms of higher tariffs and profitability. तो ऐसी कंपनी जो कि गैस ट्रांसमिशन में कामकाज करती है वो ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई दे रही है। गेल जैसी कंपनीज, जीएसपीएल जैसी कंपनीज, उन्हें हायर टैरिफ्स और प्रॉफिटेबिलिटी की वजह से काफ़ी फायदा यहाँ पर पहुंचता हुआ नजर आया और इसी के कारण यहाँ पर हमें तेजी भी देखने को मिली थी। लेकिन सीजीडीज यानी कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के बारे में बात करें तो वहां पर तेजी का रीजन थोड़ा सा अलग दिखाई दे रहा था, उसे भी समझने की कोशिश करते हैं। Those at Emkay Global said that PNGRB has sweetened CGD open access by not considering the incumbents existing OMC dealer CNG stations as shipper for allowing access. PNGRB has also removed draft provisions challenging infra exclusivity such as allowing shipper to set up compressor facilities, cascade supplies and even pipelines in the event incumbent is not able to do so. तो यही सबसे बड़ा रीजन था जिसके कारण सीजीडी में हमें काफ़ी तेजी देखने को मिली। जैसे कि IGL हो गया, MGL हो गया, कोई भी कंपनी जो कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में कामकाज करती है वहां पर हमें काफ़ी तेजी देखने को मिली थी, क्योंकि जो ड्राफ्ट प्रोविजन थे, जो भी ड्राफ्ट थे वो सारे रिमूव कर दिए गए हैं और यही ड्राफ्ट था जिसके कारण पिछले काफ़ी समय से ये सारे स्टॉक्स हमें वीकनेस दिखाई दे रही थी। आपको पता ही होगा MGL भी काफ़ी वीक हो चुका था, आठ सौ साढ़े आठ सौ के आसपास आ चुका था। IGL के बारे में बात करें तो वो भी 400 के नीचे हमें आता हुआ नजर आया था। तो यही सारे रीजन है जिसके कारण काफ़ी वीकनेस बनी हुई थी, लेकिन वही रीजन निकाल दिया गया है जिसके कारण हमें स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़ते हुए नजर आए हैं और वैसे भी काफ़ी दिनों से ऑलरेडी तेजी हो ही चुकी थी और आज भी हमें दस पंद्रह परसेंट की तेजी स्टॉक्स में देखने को मिली है। Protection from existing OMC CNG volume threat is a relief and near-term positive for CNG heavy CGD players, though incoming competition would weigh on long-term growth and pricing power. Infra exclusivity protection is positive, but technical disputes may crop ahead. The unified tariff is mostly neutral, they said in a report. तो यहाँ पर एमके ग्लोबल का ऐसा मानना है कि CGDs के लिए ये शॉर्ट टर्म के लिए बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ हो गई है, क्योंकि जो एकदम कांटा बना हुआ था वो कांटा यहाँ पर निकलता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन कोई बहुत ही बिजनेस में बहुत ही बड़ा फायदा हो जाएगा ऐसी यहां पर सिचुएशन सीजीडीज के लिए दिखाई नहीं दे रही है। I hope मैं आपको न्यूज़ अच्छी तरह से समझा पाया हूं। अब स्टॉक के बारे में भी बात कर लेते हैं। IGL एक मिड कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 31,000 करोड़ के आसपास का है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 496 रुपीस जो कि 11% ऊपर दिखाई दिया है। अगर बात करें रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में तो वन वीक में फ्लैट रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें वन मंथ के बारे में तो आप देख पाएंगे 13% के शानदार रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। अगर बात करें वन ईयर के बारे में तो 10% के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। फाइव ईयर के बारे में बात करें तो 374% के पॉजिटिव रिटर्न्स हमें दिखाई दे रहे हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 25.11 है, जबकि सेक्टर का पीई 15.39 दिखाई देता है। तो सेक्टर के मुकाबले ऑफकोर्स थोड़ा सा प्रीमियम वैल्यूएशन दिखाई दे रहा है। प्राइस टू बुक रेशियो 5.85 है, यहाँ पर भी क्लियरली सेक्टर के मुकाबले प्रीमियम वैल्यूएशन दिखाई देता है। डिविडेंड यील्ड है 0.62%, जबकि सेक्टर का डिविडेंड 3.51% हमें दिखाई देता है।
अगर बात करें कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में तो यहाँ पर कभी भी आपको डाउन ट्रेंड दिखाई नहीं दे रहा है। आप देख पाएंगे 2017 से लगातार रेवेन्यू और प्रॉफिट हमें ऊपर जाते हुए नजर आते हैं। रेवेन्यू 2017 में 3.92 थाउजेंड करोड़ थी, जो कि बढ़कर 2020 में 6.78 थाउजेंड करोड़ हो चुकी है और प्रॉफिटेबिलिटी भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं। 0.6 थाउजेंड करोड़ से प्रॉफिट बढ़कर हमें 1.24 थाउजेंड होता हुआ नजर आता है। तो आप देख पाएंगे चार साल के अंदर प्रॉफिट यहाँ पर डबल होता हुआ नजर आता है, जिसके कारण इसका जो वैल्यूएशन है वो भी प्रीमियम हमें दिखाई देता है। आज के डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें तो डिसेंट डिलीवरी दिखाई दे रही है, एक्चुअली अच्छी डिलीवरी दिखाई दे रही है। 36.69% की डिलीवरी हमें दिखाई दी है। अगर 25 या 30% से ज़्यादा की डिलीवरी हमें दिखाई देती है तो हम ऐसा मानते हैं कि अच्छी डिलीवरी हमें आज दिखाई दी है। तो अब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी समय से डाउन ट्रेंड चलता हुआ नजर आया था। 500 के लेवल से स्टॉक हमें नीचे आकर 380, 370 के आसपास भी आया था, लेकिन उसके बाद शानदार रिकवरी देखने को मिली और आप देख पाएंगे 500 के आसपास हमें वापस दौड़ता हुआ नजर आता है। ऑफकोर्स अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें इंडिकेटर्स के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 81.29, जो कि ऑलरेडी हाईली ओवरबॉट कैटेगरी में एंटर कर चुका है। अगर बात करें आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 78.69, जो कि ऑलरेडी ओवरबॉट कैटेगरी में एंटर कर चुका है। अगर बात करें एमएसीडी के सिचुएशन के बारे में तो ऑफकोर्स यहां पर भी बुलिश क्रॉसओवर में बनता हुआ नजर आता है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड को तोड़कर काफी ऊपर निकल चुका है। अपर बैंड का लेवल है 475 का लेवल, मीडियन 436 का लेवल है, लोअर बैंड है 397 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल पर हमें तीन रेजिस्टेंस दिखाई देते हैं और तीसरा रेजिस्टेंस भी टूटता हुआ नजर आया है, लेकिन वहां पर हमें क्लोजिंग बेसिस पर थोड़ी सी प्रॉब्लम देखने को मिली है। अब देख पाएंगे तीसरा जो रेजिस्टेंस था वो था 492 के आसपास का लेवल और आज जो क्लोजिंग देखने को मिली है उसके ऊपर 499 के आसपास हमें देखने को मिली है। अगर बात करें नीचे के सपोर्ट्स के बारे में तो 372 पर पहला पिवट सपोर्ट दिखाई दे रहा है, जो कि ऑफकोर्स काफी नीचे हमें दिखाई देता है। अगर बात करें इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगा, जिससे हमें पता चलेगा कि स्टॉक ने कैसी मूवमेंट बना कर दी है, तो आप देख पाएंगे शानदार स्टॉक रहा है, शानदार ग्रोथ स्टॉक ने हमें दिखाई दी है और स्पेशली पिछले चार सालों में भी काफी अच्छी ग्रोथ हमें दिखाई दी है। तो यहाँ पर कभी भी डीप करेक्शन देखने को नहीं मिला है। जब भी करेक्शन देखने को मिलता है तो ट्वेंटी मंथ्स का जो ई एम है एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई देता है और वहां पर स्टॉक वापस रीबाउंड हमें ऊपर जाता हुआ भी नजर आता है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे फिलहाल भी स्टॉक ने उसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया और वापस हमें तेजी भी दिखाई थी। फिलहाल ट्वेंटी मंथ्स का ईएमए कैलकुलेट होकर आता है 397 के आसपास का लेवल। तो ऐसे में पोजीशंस अगर लेकर रखी है तो क्या करना चाहिए, तो फिलहाल लॉस की ज्यादा गुंजाइश तो दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि इसका जो ऑल टाइम आया था वो भी 540 के 530 के आसपास का था। तो यहाँ पर ज्यादा लॉस तो आपको हो नहीं रहा होगा। तो लॉन्ग टर्म के लिए काफी अच्छा स्टॉक है, आप इसे कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं। और अगर आपने नीचे पोजीशन बना कर रखी है, प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो ऑफकोर्स आप कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है, पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए है, तो ये एक अच्छा मौका है प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए, क्योंकि अगर आपका मोटिव शॉर्ट टर्म का ही है, लॉन्ग टर्म का नहीं है, पोजिशनल ट्रेडिंग का ही है, तो यहाँ पर न्यूज आई है तो आपको बेचना चाहिए। Buy on rumour, sell on news. Positional trading के लिए ये सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी मुझे दिखाई देती है। लास्ट डिसीजन तो हमेशा आपका ही रहने वाला है। और अगर बात करें फ्रेश बाइंग के बारे में तो मेरा मानना है फिलहाल करंट मार्केट प्राइस पे बाइंग करने से थोड़ा सा बचना चाहिए, क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी ओवरबॉट हो चुका है। ऐसा नहीं है कि स्टॉक में बाइंग नहीं हुई है, शानदार वॉल्यूम हमें दिखाई दिया है, शानदार बाइंग हुई है, काफी समय के बाद इतनी जोरदार बाइंग हमें होती हुई नजर आ रही है। लेकिन फिलहाल मेरा मानना है थोड़ा सा वेट करना चाहिए, स्टॉक ऑलरेडी ऊपर निकल चुका है। जब लेने का मौका था हमने साथ में लिया था, 420 पर लिया था, 400 पर लिया था और 380 पर भी लिया था। उसके बाद स्टॉक हमें रॉकेट होता हुआ नजर आया है। तो यहाँ पर फिलहाल फ्रेश बाइंग से थोड़ा सा अवॉइड करना ही बेहतर रहेगा। mgl के बारे में बात कर लेते हैं। mgl एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 9000 करोड़ के आसपास का है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 1063, जो कि 15% के आसपास की तेजी आज के अकेले दिन में हमें दिखा दी है। अगर बात करें वीकली रिटर्न्स के बारे में तो हमें यहाँ पर फ्लैट रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें वन मंथ के बारे में तो 13% के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई दिए हैं। वन ईयर के बारे में बात करें तो शानदार यहाँ पर रिटर्न्स दिखाई नहीं दे रहे हैं, टेन परसेंट की गिरावट पर स्टॉक हमें अवेलेबल दिखाई देता है। अगर बात करें फाइव ईयर्स के रिटर्न्स के बारे में तो काफी अच्छे रिटर्न्स दिखाई देते हैं, एटी वन परसेंट की पॉजिटिविटी हमें दिखाई दे रही है। अगर बात करें इसके की मैट्रिक्स के बारे में तो इसका पी रेशियो 11.56 है, जो कि काफी अट्रैक्टिव है इन कंपैरिजन टू सेक्टर का पी रेशियो। अगर बात करें प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में तो वो सेक्टर के मुकाबले थोड़ा सा हमें महंगा दिखाई दे रहा है। डिविडेंड यील्ड काफी शानदार है, 3.76% की डिविडेंड यील्ड है। सेक्टर का डिविडेंड 3.5% दिखाई देता है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो ये भी काफी अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है, इसका भी फाइनेंशियल ट्रेंड काफी अच्छा है। आप देख पाएंगे रेवेन्यू हो या प्रॉफिट लगातार ऊपर जाते हुए नजर आते हैं। 2017 में रेवेन्यू 2.08 थाउजेंड करोड़ थी, जो कि बढ़कर हमें 2020 में 3.07 थाउजेंड करोड़ होती हुई नजर आती है। प्रॉफिटेबिलिटी भी लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। प्रॉफिटेबिलिटी ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है पिछले चार सालों में, 0.39 थाउजेंड करोड़ से बढ़कर 0.79 थाउजेंड करोड़ होती हुई नजर आती है। आज के डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे mgl में 24% की डिलीवरी देखने को मिल रही है, जो कि हम कह सकते हैं ठीक ठाक डिलीवरी है, ज़्यादा पॉजिटिव डिलीवरी दिखाई नहीं देती है। तो आप देख सकते हैं mgl के चार्ट पर भी क्लियरली हमें यही पता चलता है 1100 के लेवल से बहुत ही वीकनेस दिखाई दी थी, 800 के लेवल पर स्टॉक आ चुका था, लेकिन उसके बाद काफी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का number clearly highly overbought category में दिखाई देता है। आरएसआई के नंबर के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी क्लियरली हाईली ओवरबॉट कैटेगरी दिखाई दे रही है। एमएससीडी के बारे में बात करें तो ऑफकोर्स यहाँ पर भी बुलिश क्रॉसओवर ही देखने को मिलने वाला है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड को तोड़ चुका है। अपर बैंड का लेवल है थाउजेंड रुपीज का लेवल और स्टॉक उससे ऊपर जाता हुआ नजर आता है। मीडियन है 886 का लेवल और अगर बात करें लोअर बैंड के बारे में तो 771 का लेवल हमें दिखाई देता है। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल के तीनों रेजिस्टेंस यहाँ पर टूट चुके हैं। लास्ट जो तीसरा हमें पिवट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा था वो था 1013 का लेवल, जो कि आज के दिन टूटता हुआ नजर आता है। अगर बात करें इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, तो आप देख पाएंगे 2016 में इसकी लिस्टिंग देखने को मिली थी, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी देखने को मिले। 1300 के आसपास स्टॉक पहुंच चुका था, गिरावट देखने को मिली, 750 का लेवल एज अ सपोर्ट बना और 2018 से करके 2020 तक ज़्यादा मूवमेंट देखने को नहीं मिली थी, एक ही रेंज में स्टॉक ट्रेड करा था। उसके बाद मार्केट में गिरावट आई और यहाँ पर रिकवरी दिखाई दी, वापस स्टॉक नीचे आया और वापस हमें स्टॉक ऊपर जाता हुआ नजर आता है। फिलहाल अपने सारे मंथली एवरेजेस के स्टॉक ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आता है। तो ऐसे में पोजीशंस को लेकर क्या करना चाहिए, अगर आपने ऊपर पोजीशन बनाकर रखी है, आप अभी लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है कंपनी अच्छी है, इसका वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है, डिविडेंड काफी अच्छा है, तो आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। अगर आपने नीचे पोजीशन बना कर रखी है, प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए, लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो ये एक अच्छा मौका है, buy on rumour sell on news. तो फिलहाल न्यूज़ आई है तो यहाँ पर बेचना अच्छा रहेगा अगर आपका मोटिव शॉर्ट टर्म का था, पोजिशनल ट्रेडिंग का था। और अगर बात करें फ्रेश बाइंग के बारे में तो यहाँ पर मेरा मानना यही है कि फिलहाल थोड़ा सा संभलना चाहिए, ऑलरेडी काफ़ी तेज़ी देखने को मिल चुकी है और जब लेने का समय था हमने जी भर के स्टॉक को खरीदा था, नौ सौ के लेवल पर खरीदा था, स्टॉक गिर कर आठ सौ भी आ गया था, तो वहाँ पर भी बिना डरे हमने इसे खरीदा था और स्टॉक फिलहाल वन थाउजेंड फिफ्टी के आसपास पहुंच चुका है और यहाँ पर भी काफी अच्छा मूवमेंट देखने को मिल रहा है। अगर वॉल्यूम चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर भी हैवी बाइंग हमें होती हुई नजर आ रही है, लेकिन फ्रेश बाइंग फिलहाल करना मुझे ज़्यादा यहाँ पर सही दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन लास्ट डिसीजन तो हमेशा आपका ही रहने वाला है। लेकिन आप कोई भी डिसीजन ले उससे पहले मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है जो कि आपको बताना चाहूँगा। 1100 का लेवल आप देख पाएंगे, पहले दो बार एज ए रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला था और उसके बाद स्टॉक नीचे आता हुआ नजर आया था, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर ये लेवल टूट जाता है तो और भी तेजी हमें देखने को मिल सकती है। लास्ट डिसीजन आपका है, आपको सेल करना है आप सेल कर सकते हैं, बाय करना है आप बाय कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से जो न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है वो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन के लेकर इतनी पॉजिटिव इसीलिए नहीं है क्योंकि जो पहले एक कांटा था वो कांटा निकाल दिया गया है। ऐसा नहीं है कि गैस ट्रांसमिशन के लिए जो हुआ है कि नया बिजनेस देखने को मिलने वाला है, ऐसी same situation city gas distribution company में हमें देखने को नहीं मिलने वाली है, ऐसा फिलहाल तो हमें दिखाई देता है। और ये न्यूज़ फाइनल न्यूज़ नहीं है, फुल स्टॉप नहीं है, अभी आगे और भी ज़्यादा न्यूज़ हमें यहाँ पर सेम सिचुएशन में देखने को मिलने वाली है। तो इसके चलते ज़्यादा हमें गाई नहीं करनी चाहिए, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, वेट करना चाहिए, सोच समझ कर डिसीजन लेना चाहिए, लेकिन लास्ट डिसीजन तो हमेशा आपका ही रहने वाला है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.